हेलो दोस्तों दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Ashok Leyland Dost plus 2021 के मॉडल के बारे में। दोस्तों वीडियो के स्टार्ट होने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को अंत तक देखिए, जिससे कि आपको Ashok Leyland Dost plus 2021 model के बारे में पूरी जानकारी मिल सके। इस वीडियो में मैं आपको गाड़ी के प्राइस, माइलेज और गाड़ी में आपको क्या-क्या फीचर्स मिलने वाले हैं, क्या-क्या स्पेसिफिकेशंस मिलने वाले हैं, ये सब डिटेल्स के बारे में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि मेरे आने वाले ऐसे ही वीडियोज़ आपको मिलते रहेंगे। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं Ashok Leyland Dost plus के इंजन के बारे में। इस गाड़ी में अशोक लेलैंड के द्वारा 1.5 लीटर का 3 सिलेंडर वाला BS6 engine लगा के दिया जाता है, जो कि डीजल वाला इंजन रहता है। दोस्तों अगर बात की जाए इस इंजन के displacement के बारे में तो ये आपको 1478 सीसी का displacement देता है। दोस्तों अगर मैं बात करूं Ashok Leyland Dost plus के इंजन के मैक्सिमम पावर के बारे में, तो इस गाड़ी का इंजन आपको 80 हॉर्स पावर देता है। ये आपको 3300 आरपीएम में 80 हॉर्स पावर देता है। वहीं अगर हम बात करें इस गाड़ी के इंजन के मैक्सिमम टॉर्क के बारे में, तो अशोक लेलैंड का दोस्त प्लस आपको 190 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है, जो आपको 1600 से 2400 आरपीएम में मिलता है। दोस्तों अगर मैं आपको बताऊं इस गाड़ी के क्लच के बारे में, तो इसमें आपको 240 एम एम का डायाफ्राम क्लच मिलेगा, जो कि single dry plate type clutch रहता है। ये क्लच जो रहता है ये मैकेनिकल केबल्स के थ्रू ऑपरेट होता है, जिसके कारण इस क्लच को ऑपरेट करना बहुत ज़्यादा इजी रहता है। अगर बात करें इस गाड़ी के गियर बॉक्स के बारे में, तो आपको इसमें फुली सिंक्रोमेश गियर बॉक्स देखने को मिलेगा, जो कि 5 स्पीड के साथ आता है। ये जो गियर बॉक्स रहता है ये मैनुअल गियर बॉक्स रहता है। दोस्तों यहाँ आपको गियर बॉक्स में जो गियर्स की शिफ्टिंग रहती है वो केबल्स के थ्रू रहती है, जिसके कारण गियर्स को शिफ्ट करना बहुत ज़्यादा आसान रहता है। ड्राइवर को इसमें ज़्यादा एफर्ट नहीं लगाना पड़ता। दोस्तों अगर बात की जाए इस गाड़ी के ब्रेक्स के बारे में, तो इसमें आपको हाइड्रोलिक ब्रेक्स देखने को मिलेंगे। दोस्तों अशोक लेलैंड के दोस्त प्लस में आपको फ्रंट में जो सस्पेंशन देखने को मिलेगा वो पैराबोलिक लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन देखने को मिलेगा। साथ साथ इसमें आपको डबल एक्टिंग शॉक एब्जॉर्बर्स भी फ्रंट में अशोक लेलैंड के द्वारा लगा के दिए जाते हैं, जिसके कारण ये गाड़ी बहुत ज़्यादा लोड ले जाने में सक्षम रहती है और इस गाड़ी का जो सस्पेंशन रहता है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहता है। दोस्तों अगर बात की जाए इस गाड़ी के रियर सस्पेंशन की, तो रियर में आपको अशोक लेलैंड के द्वारा semi electric leaf spring suspension लगा के दिया जाता है। यहाँ आपको रियर में भी शॉक एब्जॉर्बर्स देखने को मिलेंगे, ये डबल एक्टिंग शॉक एब्जॉर्बर्स रहते हैं। दोस्तों अगर बात की जाए गाड़ी के टायर्स के बारे में, तो इसमें आपको 195 आर फिफ्टीन के टायर्स देखने को मिलेंगे, जो कि एट पी आर के टायर कंपनी के द्वारा लगा के दिए जाते हैं। इस गाड़ी में आपको चार टायर कंपनी के द्वारा गाड़ी में लगा के दिए जाएंगे और साथ-साथ आपको एक स्पेयर टायर कंपनी के द्वारा दिया जाएगा। तो अब हम बात करेंगे गाड़ी के वेट के बारे में। अगर मैं आपको इस गाड़ी का ग्रॉस व्हीकल वेट यानी कि जी वी डब्ल्यू बताऊं तो इस गाड़ी में आप 2805 केजी का जी वी डब्ल्यू आपको मिलने वाला है। वहीं बात करें गाड़ी के पेलोड के बारे में तो इस गाड़ी में आपको 1500 केजी का payload मिलेगा। दोस्तों अगर बात की जाए गाड़ी की सीटिंग कैपेसिटी के बारे में तो इस गाड़ी के कैबिन को इस तरह से डिज़ाइन किया गया कि इसमें एक ड्राइवर और एक ड्राइवर के साथ को ड्राइवर बहुत इजीली बैठ सकता है। तो ये जो गाड़ी है D plus one seating arrangement के साथ आपको मिलती है। अगर मैं आपको बताऊं इस गाड़ी के फ्यूल टैंक कैपेसिटी के बारे में तो इसमें अशोक लेलैंड के द्वारा आपको 40 लीटर का फ्यूल टैंक लगा के दिया जाता है। दोस्तों अगर बात करें हम Ashok Leyland Dost plus के BS6 वर्जन की लेंथ और हाइट के बारे में तो इस गाड़ी की जो ओवरऑल लेंथ है ये आपको छियालीस सौ तीस एम एम मिलेगी और गाड़ी का जो ओवरऑल हाइट रहता है ये उन्नीस सौ एम एम रहता है। गाड़ी का व्हील बेस आपको पच्चीस सौ दस एम एम मिलेगा। दोस्तों आप जानते हैं गाड़ी के सबसे मेन फीचर के बारे में यानी कि लोड बॉडी की लेंथ, विड्थ और हाइट के बारे में। इस गाड़ी में आपको 8.7 फीट लंबी लोड बॉडी मिलेगी। इसकी चौड़ाई 5.3 फीट रहती है और इसकी जो हाइट रहती है वो 1.2 फीट रहती है। तो इस तरह आप देख सकते हैं कि अशोक लेलैंड के द्वारा आपको बहुत बड़ी लोड बॉडी इस गाड़ी में लगा के दी जा रही है, जिससे कि आप इस गाड़ी में ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल कैरी करके ले जा सकते हैं। दोस्तों अगर बात की जाए Ashok Leyland Dost plus B S six के माइलेज के बारे में तो ये गाड़ी आपको 17.6 के एम पी एल का माइलेज दे रही है, जो कि मेरे हिसाब से इस सेगमेंट की गाड़ी के लिए बहुत अच्छा माइलेज है। दोस्तों अगर मैं बात करूं Ashok Leyland Dost plus B S six के प्राइस के बारे में तो ये गाड़ी आपको 7.24 लाख से स्टार्ट होती है। जो मैंने आपको ये प्राइस बताई है एक्स शोरूम दिल्ली का प्राइस बताया। अगर आपको गाड़ी का एग्जैक्ट या ऑन रोड प्राइस पता करना है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप अपने नियरेस्ट अशोक लेलैंड के लाइट कमर्शियल व्हीकल के डीलरशिप में विजिट कर लीजिए, जिससे आपको गाड़ी का एग्जैक्ट प्राइस पता चल जाएगा। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अगर आपको किसी अन्य गाड़ी का ऐसा ही वीडियो चाहिए तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।